नमस्कार, बिहार योद्धा पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे 30 october 2021 के महत्वपूर्ण Bihar current affairs. आज का पहला सवाल बोलना है कि भरतपुर पक्षी विहार जो कि राजस्थान में है, उसी के तर्ज पर गोगामेल झील को विकसित किया जाएगा। तो आपसे बोल रहा है कि गोगामेल झील जो है ये बिहार में कहाँ देखने को मिलेगा? तो ये कटिहार में आप लोग को देखने को मिलेगा। और कटिहार और यहाँ पे दरभंगा दिया हुआ है, तो दरभंगा में क्या देखने को मिलेगा? तो कुशेश्वर पक्षी विहार। ये सब सवाल जो है डायरेक्ट भी आपके एग्जाम में पूछता है। कुशेश्वर पक्षी विहार जो कि दरभंगा में देखने को मिलेगा, कटिहार में हो जाएगा, गोगाबिल झील हो जाएगा। वहीं मुंगेर की बात किया जाए तो भीम बांध हो जाएगा, भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि मुंगेर में देखने को मिलेगा। और पश्चिमी चंपारण में वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, जिसको वाल्मीकि नेशनल पार्क भी कहा जाता है। वाल्मीकि नेशनल पार्क अगर बोले कि कहाँ पे देखने को मिलेगा तो पश्चिमी चंपारण हो जाएगा। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व पूछ दे तो पश्चिमी चंपारण हो जाएगा। और ये बिहार का एकमात्र नेशनल पार्क है वाल्मीकि नेशनल पार्क, जो कि पश्चिमी चंपारण में है। इसके अलावा कांवर झील के बारे में जान लीजिए। कांवर झील ये भी सवाल आता है क्योंकि ये अब बन गया है रामसर स्थल। कांवर झील बेगूसराय में देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर आपसे सवाल पूछता है जमुई वाला, जमुई में आप लोगों को नागी नकटी पक्षी विहार देखने को मिलेगा। नागी नकटी पक्षी विहार, जहां पे कलरव पक्षी महोत्सव हुआ था। कलरव पक्षी महोत्सव अगर आपसे पूछ दे कहाँ पे हुआ था तो जमुई में हुआ था। और जब बात करें दरभंगा में, तो दरभंगा में कुशेश्वर जो स्थान है ना, कुशेश्वर स्थान को चर्चा में रहने का कारण था कि कुशेश्वर स्थान तथा तारापुर दो जगह था जहां पे विधानसभा का उपचुनाव हुआ था। अगर बात किया जाए कुशेश्वर स्थान और तारापुर दोनों का दोनों सीट जदयू के खाते में चला गया। और विधायक कौन बने तो कुशेश्वर स्थान से अगर आपसे पूछे तो कुशेश्वर स्थान से बने, इनका नाम है अमन भूषण हजारी। अमन भूषण हजारी बने। और वहीं अगर आपसे पूछ दे कि तारापुर में जदयू के विधायक कौन बने तो इनका नाम था राजीव कुमार सिंह। राजीव कुमार सिंह। तो ये सब सवाल आप लोग को एग्जाम के पर्पज से बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है। जमुई से अगर विधायक अगर आपसे पूछ दे जो कि बीजेपी पार्टी से है, श्रेयसी सिंह नाम है, श्रेयसी सिंह नाम है। और जमुई से सांसद अगर पूछ दे तो चिराग पासवान जी हो जाएंगे, चिराग पासवान। और एक और सवाल आता है सभी को मन में कि तारापुर से संबंधित एक फैक्ट जान लीजिए कि जो तारापुर है ना, अगर ये विधानसभा का अगर आता है कि तारापुर जो विधानसभा है कौन सा जिला के तहत आता है, तो ये मुंगेर जिला के तहत आता है। अगर वहीं अगर बात किया जाए तारापुर के बारे में कि ये आता है जमुई लोकसभा, जमुई लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो दो बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि तारापुर है जिला अगर बोले जो विधानसभा आता है ये मुंगेर जिला के तहत आता है और ये जमुई लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत तारापुर आता है।
नमामि गंगे योजना के अंतर्गत देश भर में गंगा उत्सव का आयोजन होगा। बिहार में यह कार्यक्रम कब से कब तक चला था? तो ये एक से लेकर तीन नवंबर 2021 तक चला था। और इसमें क्या था कि मुख्य उद्देश्य यही था कि गंगा जो नदी है ना, उसको लेकर सफाई कैसे किया जाए और ये हमेशा स्वच्छ कैसे रहे, इसके लिए जन जागरूकता अभियान चलाया गया था। और स्कूल हो गया, स्कूल के अलावा अगर बात किया जाए कॉलेज वगैरह हो गया, वहां पे ड्राइंग के माध्यम से ड्राइंग वगैरह है, पेंटिंग हो गया, या नदी से संबंधित नारा लेखन की कैसे बचाना है, नारा लेखन, कविता हो गया, कहानी हो गया, सहित इसके सहित बहुत सारे जो प्रतियोगिता था उसका आयोजन करवाया गया था। उल्लू के शिकार व तस्करी करने पर कम से कम कितने वर्ष की सजा हो सकती है? देखिए, दीपावली के समय में क्या होता है कि उल्लू के बलि देने की कुप्रथा है, तांत्रिक अनुष्ठान ऐसा किया जाता है, ऐसा लोगों का मानना भी है और वाकई में ऐसा भी देखने को मिलता भी है। तो ये इसका सजा अगर आप पाए जाते हैं इसमें दोषी, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, तीन साल तक की सजा हो सकती है कम से कम। और भारत में वर्तमान में अगर बात किया जाए तो कितने प्रकार के पाई जाती है? तो तीस प्रकार की, तीस प्रकार की भारत में पाई जाती है उल्लू की प्रजाति। अगर वहीं बिहार में अगर पूछ दें तो बिहार में सात प्रकार की प्रजाति उल्लू की पाई जाती है। उल्लू की अगर बात किया जाए, ये माता लक्ष्मी की सवारी के रूप में जाना जाता है। तो इसको जो बोला जाता है कि जान लेने की जो परंपरा है वो अंधविश्वास का तौर पर देखा जाता है। उल्लू एक अद्भुत पक्षी है, इसका बहुत सारा गुण है। जैसे अगर बात किया जाए, तीन फलकों से दुनिया देखता है ये जी। दूरबीन जो होता है ना, दूरबीन से भी तेज इनकी आंखें होता है। दिन में सोता है और रात में जगता है। ये 270 डिग्री तक का गर्दन ये घुमा सकता है और उड़ते उड़ता है ना जिसमें, तो इसका पंख नहीं फड़फड़ाता है। और ये बहुत ही अद्भुत पक्षी है। तो इसको जो बोला जाता है कि जितना ज्यादा हो सके आप लोग संरक्षण करने पर इसको ध्यान दीजिए। हाल ही में प्रकाशित आंकड़ों के अनुसार बिहार में मनरेगा कार्यों में महिलाओं की हिस्सेदारी लगभग कितना प्रतिशत है? तो ये पुरुषों की अपेक्षा ज्यादा हो गया है, चौवन प्रतिशत है। बिहार में अगर बात किया जाए असंगठित क्षेत्र में उसके जो कामगार है उसके लिए राष्ट्रीय राष्ट्रीय ई श्रम पोर्टल पर निबंधन अभी हो रहा है। राष्ट्रीय ई श्रम पोर्टल पर निबंधन किया जा रहा है जो भी असंगठित जो बिहार में जो लोग हैं, कामगार हैं, उनके लिए। और आपको बता दूं कि वित्तीय वर्ष अगर बात किया जाए 2021-22 में तो 10 करोड़ 23 लाख रोजगार दिवस का सृजन हुआ है। ये बिहार के बारे में हम बात कर रहे हैं। 10 करोड़ 23 लाख जो है ना रोजगार दिवस की सृजन हुआ है। यहाँ पर ध्यान देना है, रोजगार दिवस, रोजगार नहीं, रोजगार दिवस की बात कर रहे हैं। रोजगार दिवस कितना हुआ है तो 10 करोड़ 23 लाख हुआ है। और वहीं पे अगर पूछ दे कि इसके तहत कितना महिला कामगारों का निबंधन हुआ है यानी कि रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो बयालीस दशमलव आठ आठ जो है लाख बयालीस दशमलव आठ आठ लाख जो है ना वो महिलाओं का कामगार जो है उनका निबंधन हुआ है। अगर वही परसेंटेज में अगर पूछ दे कि कितना महिला कामगारों का निबंधन हुआ है तो संतावन दशमलव वन सेवन प्रतिशत, और इसको घटाइएगा तो पुरुषों को हो जाएगा बयालीस दशमलव आठ थ्री, यानी कि बयालीस दशमलव एट थ्री प्रतिशत जो है ये पुरुषों का निबंधन हुआ है। मैथमेटिकल मॉडलिंग सेंटर और फिजिकल मॉडलिंग सेंटर को किस विभाग द्वारा बनवाया गया है? ये बिहार का जल संसाधन विभाग के द्वारा, और इसके मंत्री वर्तमान में अगर पूछ दे तो इनका नाम है संजय कुमार झा। और एक और चीज जान लीजिए कि इससे क्या होगा कि देखिए बिहार में हर साल बाढ़ आने की वजह से व्यापक नुकसान होता है, तो उसी को कम करने के लिए यानी कि बाढ़ के प्रभाव को कम करने के लिए, कटाव को रोकने के लिए, जो खास करके बीरपुर वाला जो इलाका है ना वहां पे इसको रोकने के लिए ये काम किया जाएगा, जिसको बोलते हैं मैथमेटिकल मॉडलिंग सेंटर और फिजिकल मॉडलिंग सेंटर। और आपको एक और चीज जान लेना चाहिए कि देखिए हर साल बाढ़ के कारण बहुत सारा यहाँ पे नुकसान सहना पड़ता है, तो ये बहुत ही अच्छा एक पहल है जो कि जल संसाधन विभाग के द्वारा है। जनता दल यूनाइटेड यानी कि जिसको जेडीयू बोलते हैं, जेडीयू बोलते हैं ना, तो 30 अक्टूबर 2021 को अपना 18वां स्थापना दिवस मनाया। इसका स्थापना कब हुआ था? तो इसका स्थापना 2003 ईस्वी में हुआ था, और कब हुआ था तो 2003 में, और 30 अक्टूबर के दिन ही हुआ था। तो 2021 में इसका 18वां स्थापना दिवस मनाया गया। आपको बता दूं कि बिहार के अलावा अगर बात किया जाए तो अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश जो है ना, अरुणाचल प्रदेश में यह राज्य स्तरीय राजनीतिक पार्टी का इसको दर्जा प्राप्त है। बिहार में तो है ही और अरुणाचल प्रदेश में ही। और जनता दल यूनाइटेड वर्तमान में एनडीए यानी कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का घटक दल के रूप में काम कर रहा है। 2019 का जो भारतीय आम चुनाव हुआ था ना, उसमें 16 सीट जीता था जदयू पार्टी। और उस समय अगर बात किया जाए तो ये लोकसभा में सातवां, लोकसभा में सातवां सबसे बड़े पार्टी के रूप में उभर के आया था। अगर जदयू के चुनाव चिन्ह देख सकते हैं यहाँ पे ये तीर छाप होता है। वर्तमान में अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष बोले कि जदयू का राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है तो राजीव रंजन नाम है उनका, राजीव रंजन। और महासचिव का अगर नाम पूछ दे कि जनता दल यूनाइटेड के महासचिव कौन है तो इनका नाम है केसी त्यागी। तो ये सब सवाल आपको पेपर में आप लोग को देखने को मिल सकता है। तो ये सब चीजें आप लोग याद रखिए और इस लेक्चर का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़िए और जो भी बैक लगा हुआ वीडियो है जल्द ही उसको खत्म कर दिया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए बिहारी योद्धा।